देखो, अगर आपको जॉब या कैरियर में बहुत अच्छी ग्रोथ पानी है और बहुत ही कम समय में सही तरीके से आपने आपको डेवलप करना है तो एक बात संभल के रहें। एक बात आपको हमेशा गांठ बाँध के रखनी है, जो कि हमने अपने एक्सपीरियंस से सीखी है और बहुत सारे जो सीनियर हैं वो जो वो लोग शेयर करते हैं, उस चीज़ से मैं आपको बता रहा हूँ। देखो, एक्सपीरियंस जो लोग होते हैं वो तो इस चीज़ को समझ जाते हैं और इस चीज़ का बिल्कुल ख्याल रखते हैं, लेकिन जो फ्रेशर्स लोग होते हैं, न्यू ज्वाइनी होते हैं या कम एक्सपीरियंस होता है, वो लोग इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते। या बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं लेकिन उनकी संख्या कम है, जो काफ़ी एक्सपीरियंस है, वो भी इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते, तो इसी की वजह से उनकी ग्रोथ ज़्यादा नहीं होती, ज़्यादा सैलरी नहीं होती, ज़्यादा उनकी पोजीशन नहीं बढ़ती। तो मामला क्या है? मामला ये है कि कभी भी अपनी personal life को और अपनी जॉब लाइफ को मिक्स कभी भी नहीं करना चाहिए। आपने बहुत सारे लोगों को कहते हुए सुना है कि जॉब लाइफ अलग होती है, personal life अलग होती है। आप एक चीज मान के चलिए कि आपकी जो personal life है, आपके जो रिलेटिव है, आपके घर जहां पे आपका घर है, आपके जो यार दोस्त हैं, स्कूल फ्रेंड है, वो देखो चेंज नहीं होते, कभी भी चेंज नहीं होते, हमेशा आपको मिलना जुलना उनसे रहता है। लेकिन जब आप कोई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो वहां पर अगर आपसे 20 लोग 25 लोग हमेशा टच में रहते हैं, मिलते हैं, तो अगर आप उस कंपनी को छोड़ के जाते हो तो ज्यादा से ज्यादा एक या दो लोगों से आपकी बात होती है, ज्यादा से ज्यादा अच्छे दोस्त वो बनते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि personal life और जॉब लाइफ को हमेशा अलग करके चलना चाहिए, क्योंकि personal life, अब बहुत सारे लोग क्या होता है कि बहुत सारे लोग अपनी personal life की जो प्रॉब्लम होती है, घर की जो प्रॉब्लम होती है, घर में जो झगड़े चल रहे हैं या कैरियर में जो ग्रोथ नहीं है, जो टेंशन है, उसको अपने बॉस से, अपने टीम मेंबर या अपने जूनियर से शेयर करते हैं। और यही चीजें आगे चल के आपके लिए नुकसानदायक होती हैं, आपके कैरियर के लिए नुकसान करती हैं, क्योंकि बहुत सारे सीक्रेट बातों बातों में आपके मैनेजर को पता होते हैं, आपके एचआर को पता होते हैं, आपके टीम मेंबर को पता होते हैं, कलीग को पता होते हैं, साथ ही आपकी जो टीम है उसको भी पता होती है। तो कहीं ना कहीं वो आपको उस चीज से ब्लैकमेल करेंगे या आपको उस चीज, उस बातों को वो जगह जगह फैलाएंगे। देखो, लोगों की आदत होती है कि कोई बात पेट में तो पचती नहीं है, तो कहीं ना कहीं कोई अपने दोस्त से कहेगा, कोई अपने जान पहचान वाले से कहेगा, जॉब में ही, और इस तरह से आपकी जो इमेज है वो खराब होती है। मैं बहुत ज्यादा इस टॉपिक पे बोलना नहीं चाहता, आप समझ गए होंगे कि जॉब में क्या हो रहा है, आपके घर में लड़ाई हो रही है, झगड़ा हो रहा है, आप कितने परेशान हैं अपनी फैमिली में, ये बात ना जॉब में आपको किसी को पता ही नहीं चलनी चाहिए।
सब कुछ अलग रखिए, अलग करके चलिए तो आप देखो अच्छी लाइफ भी जिएँगे और ग्रोथ भी आपकी सही होगी सही होगी। अब बहुत सारे लोग अपना सीक्रेट शेयर कर देते हैं कि मैंने अपनी लाइफ में ये स्ट्रगल किया है, मुझे ये मुकाम हासिल करना, इसलिए मैं, इसके लिए मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये तैयारी कर रहा हूँ, मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं ये सीख रहा हूँ। मैनेजर को बुरा लग सकता है और आपकी कलीग को भी जलन हो सकती है कि ये अगर ये सारी चीजें सीखता है तो कंपटीशन में आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं वो आपको मिसगाइड करेंगे। आपका जो मैनेजर है वो कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ अलग सोच के रखेगा। मैं ज्यादा इस टॉपिक को नहीं बोला, आप समझ गए होंगे कि हमेशा इस चीज को अलग अलग रखें तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा जॉब लाइफ में, कैरियर लाइफ में। एक्सपीरियंस करके देखिए आप, जो ज्यादा फ्रेंडली होता है, जो ज्यादा फ्रेंडली होता है ना, और जो अपनी सारी बातें घर की आ, तो ऐसे लोगों को अगर आप देखेंगे ना तो यही देखेंगे कि बहुत ज्यादा कैरियर में ग्रोथ नहीं करी है, एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, नॉलेज बहुत अच्छी है, लेकिन ग्रोथ नहीं मिली इसी पॉलिटिक्स की वजह से। और इसको हम ऑफिस पॉलिटिक्स भी कहते हैं, जॉब पॉलिटिक्स भी कहते हैं। जॉब पॉलिटिक्स कब होगी कि आपके जो आ, मतलब आपकी जो कमजोरी है, मतलब एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं, उतने से ही समझ जाना। एक एम्प्लॉय है और उसके मैनेजर को पता है कि ये घर में अकेला कमाने वाला है और इसको जल्दी से जॉब मिलती नहीं है, बहुत मुश्किल से जॉब मिली है। अब वो मैनेजर क्या करेगा उसके साथ? हर कोई तो अच्छा मैनेजर नहीं होता ना, वो उसे पूरा प्रेशर बनाएगा, उसका एडवांटेज भी लेगा, क्योंकि उसे पता है इसे दूसरी जॉब मिलेगी नहीं, जाएगा नहीं। ऐसा बहुत होता है, आंखों के सामने होता है, और समझ लो कि दिमाग इतना खराब हो जाता है कि लेकिन ये है कि भाई सभी लोग अपनी अपनी जॉब कर रहे हैं, अब उस मैनेजर को क्या कहें हम। तो ये एक छोटा सा उदाहरण है, इसी समझ जाइए। जॉब लाइफ अलग होनी चाहिए और आपकी personal life अलग होनी चाहिए।